हेलो स्टूडेंट्स, आज हम class 9th का चैप्टर नंबर 6 लाइंस और angles में exercise 6.3 समझेंगे। इस वीडियो में मैं आपको exercise 6.3 पूरी करवाऊंगी, क्वेश्चन नंबर 1 टू 6। तो वीडियो थोड़ी बड़ी हो जाएगी, तो अगर आपको कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन देखना है इस एक्सरसाइज का, तो मैंने हर क्वेश्चन का टाइम स्टैम्प आपको अपने कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहाँ से भी वो पर्टिकुलर क्वेश्चन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने वीडियो क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास, in figure side QP and RQ of triangle PQR are produce to point S and T respectively. If angle SPR is equals to 135 and angle PQT is equals to 110, find angle PRQ. देखो आपको यहाँ एक फिगर गिवन है, ठीक है। फिगर में आपसे क्या कह रहा है, आपके पास दो साइड है, एक है आपके पास QP और एक है आपके पास RQ। QP, Q ये रहा और P का है हमारा ये रहा QP। दूसरी साइड हमारे को दे रखी है RQ, तो RQ, ये दोनों साइड, ठीक है। आगे कह रहा है ऑफ ट्रायंगल PQR, ये इस ट्रायंगल की दो साइड है, are produce to point S and T, आपने इनको आगे एक्सटेंड कर दिया है। तो जब आपने QR को आगे एक्सटेंड किया तो T point आया, और जब आपने QP को आगे एक्सटेंड किया तो S point आया, ठीक है। अब इसके साथ आपको दो angles गिवन है, एक एंगल आपको गिवन है यहाँ पर SPR, SPR मतलब ये वाला एंगल, ठीक है। दूसरा एंगल आपको गिवन है यहाँ पर PQT, PQT मतलब ये वाला एंगल 110। आपको फाइंड कौन सा एंगल करना है, आपको फाइंड करना है यहाँ पर PRQ। तो देखो कौन सा एंगल है ये, PRQ, ये वाला एंगल मैं यहाँ पर ही बना देती हूँ। ये वाला एंगल आपको क्या करना है, फाइंड करना है। क्वेश्चन मार्क डाल दिया मैंने क्योंकि ये मुझे फाइंड करना है, ठीक है। तो पहले हम क्या करते हैं, गिवन लिख लेते हैं। तो मैं पहले यहाँ पर गिवन लिखती हूँ, एक सेकेंड मैं अलग पेन से लिखती हूँ ताकि हमारे को पता चले कि क्या गिवन है हमारे को क्वेश्चन में, ठीक है। तो चलो यहाँ पर लिखते हैं पहले गिवन। तो गिवन है हमारे पास, एक एंगल हमको गिवन है SPR 135 और दूसरा एंगल हमको गिवन है PQT जो कि हमारा 110, ठीक है। और मुझे फाइंड क्या करना है यहाँ पर, फाइंड मुझे करना है एंगल PRQ, ये मुझे फाइंड करना है, ठीक है। अब शुरू करते हैं हम अपना सॉल्यूशन। तो अगर आप वीडियो में देख, इसमें क्वेश्चन में आप देखो तो आपको कुछ थ्योरम्स दिख रही हैं कि कौन कौन सी थ्योरम इसके अंदर लग रही है। तो मेरे को यहाँ पर एक थ्योरम ये दिख रही है कि ये वाला जो एंगल है मेरा, ये दोनों एंगल मिलके मेरी लीनियर पेयर वाली थ्योरम बना रहे हैं, क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन पे है टी आर पे।
ठीक है ना। तो इसका मतलब मेरा एंगल ये 110 कौन सा एंगल है मेरा, पी क्यू टी, तो angle P Q T plus angle ये वाला कौन सा एंगल है ये, P Q R plus angle P Q R is equal to मेरा 180 डिग्री है। क्यों है? क्योंकि ये मेरे लीनियर पेयर है, तो मैंने यहाँ लिख दिया लीनियर पेयर। ठीक है, तो एंगल पी क्यू टी मुझको गिवन है 110, एंगल पी क्यू आर मुझे नहीं पता, तो ये मैंने फाइंड कर लिया। तो जब मेरा एंगल पी क्यू आर निकला यहाँ से, तो वो कितना निकला मेरा 180 में से 110 माइनस के तो 70 डिग्री। तो देखो आपको ये वाला एंगल मिल गया 70 डिग्री। ठीक है, उसी तरीके से आप इसे देखो, मैं यहाँ पर एक और ये एंगल बनाती हूँ। अब आप देख रहे हो ये दोनों भी मेरे स्ट्रेट लाइन पे है एस क्यू पे, तो इसका मतलब ये भी मेरे लीनियर पेयर बना रहे हैं। तो ये दो कौन कौन से एंगल है मेरे पास, एक है मेरे पास एंगल, अगर मैं इस एंगल का नाम दूँ तो क्या नाम है इसका, क्यू पी आर, तो Q P R plus angle ये वाला एंगल, कौन सा एंगल है ये मेरे पास, एस पी आर, यही है इसका नाम। तो S P R is equals to 180 degree. Bracket में रीज़न क्या लिखूंगी, सेम रीज़न लिखेंगे हम कि हमारे लीनियर पेयर है। तो क्यू पी आर तो मुझे पता ही नहीं है, तो मैं इसको फाइंड कर लेती हूँ, लेकिन मेरे को एस पी आर पता है 135 है, ठीक है ना, is equals to 180 degree. यहाँ से मेरा एंगल क्यू पी आर आ गया, 180 में से मैंने 135 को माइनस कर दिया, तो मेरा एंगल यहाँ से आ गया 45 डिग्री। तो अगर आप ध्यान से देखो तो आपके पास दो angles निकल गए हैं। मैं यहाँ लिख देती हूँ कौन कौन से मेरे दो angles निकले हैं, ठीक है। तो देखो ये वाला जो एंगल मेरा निकला था, ये मेरा निकला था 70 डिग्री, ठीक है, और जो मेरा ये वाला एंगल निकला है पी वाला, तो ये मेरा निकला है 45 डिग्री। अब आप ध्यान से देखो, आपको ये वाला एंगल फाइंड करना है आर वाला, जिसमें मैंने क्वेश्चन मार्क लगा रखा है। तो अगर मैं इस ट्रायंगल को देखूँ, कौन से ट्रायंगल को मैं यहाँ पर लिख रही हूँ अब, इन ट्रायंगल पी क्यू आर, अगर मैं इसकी बात करूँ तो angle P plus angle Q plus angle R, इन तीनों का सम कितना होगा, 180 डिग्री। क्यों होगा इन तीनों का सम 180 डिग्री? हम पे एक प्रॉपर्टी होती है जिसको हम बोलते हैं angle sum property of triangle. एक ट्रायंगल के तीनों एंगल कितनी डिग्री के होते हैं, 180 डिग्री के, ठीक है। तो इसका मतलब ये तीनों एंगल मेरे 180 डिग्री के होंगे, एंगल पी, क्यू और आर 180 होंगे। अब मेरे को यहाँ पर दो angles पता है, एंगल पी मुझे पता है 45, उसकी जगह मैंने लिख दिया 45 डिग्री। एंगल क्यू मुझको पता है यहाँ पर 70 डिग्री। एंगल आर मुझे नहीं पता, वैसे भी मुझे क्वेश्चन में यही फाइंड करना था, पी आर क्यू, यही वाला एंगल, ठीक है, is equals to 180 degree. तो यहाँ से आपका निकल जाएगा, जब आप इन दोनों को प्लस करोगे तो आपका आंसर आएगा 115 plus angle R is equal to 180 degree. तो यहाँ से मेरा एंगल आर कितना आ गया, 180 माइनस 115। तो जब आपने इसको इससे माइनस किया तो 65 डिग्री। इसका मतलब आपका एंगल पी आर क्यू कितना आया, जो आपको क्वेश्चन में फाइंड करना था, 65 डिग्री। ठीक है, तो हमने क्या किया, पहले इस ट्रायंगल में ये वाले दोनों एंगल निकाल लिए, उसके बाद एंगल सम प्रॉपर्टी लगाई ट्रायंगल वाली और उससे हमने एंगल आर निकाल लिया। ठीक है, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 1। तो चलो क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं हम, हम अपना। क्वेश्चन नंबर 2 है हमारे पास, पहले हम क्वेश्चन रीड कर लेते हैं यहाँ पर। तो Question 2 है हमारे पास, in figure angle X is equals to 62 degree, angle X Y Z is equals to 54 degree. If Y O and Z O are the bisector of angle X Y Z and angle X Z Y respectively of triangle X Y Z, find angle O Z Y and angle Y O Z. देखो क्वेश्चन में आपको क्या क्या गिवन है, दो angles गिवन है, एक आपको एंगल एक्स गिवन है, ये रहा एंगल एक्स, ये मैं डॉट बना रही हूँ, ठीक है। एक आपको एंगल गिवन है एक्स वाई जेड, इसका मतलब एक्स वाई जेड ये पूरा एंगल है, ये 54 डिग्री, ये पूरा 54 डिग्री, ठीक है ना। If Y O and Z O are the bisector, अब पहली बात ये बाइसेक्टर क्या होते हैं ये हमें पता होना चाहिए कि बाइसेक्टर होता क्या है। देखो वो कह रहा है जो ये वाई ओ और ये जेड ओ है ये बाइसेक्टर है, कौन से एंगल का बाइसेक्टर है ये, एक तो X Y Z, X Y Z और कौन सा एंगल है एक्स जेड वाई। तो बाइसेक्टर का मतलब क्या है, जो ये एंगल है आप देख रहे हो ये वाई एंगल पहले एक था, अब दो पार्ट में बट गया है जैसे हमने बाइसेक्टर बनाया। तो इसका मतलब जो ये दो angles हैं, एक एंगल ये वाला मैं डॉट बना रही हूँ, एक एंगल ये वाला, ये दोनों एंगल इक्वल है। तो ये पूरा एंगल 54 है, तो ये हाफ कितना होगा, इसको 2 से डिवाइड कर देंगे तो हमारा निकल जाएगा। बाइसेक्टर का मतलब होता है जब भी कोई लाइन बाइसेक्ट करती हुई जाती है किसी एंगल को, जैसे यहाँ पर एंगल वाई को ये लाइन बाइसेक्ट करती हुई जा रही है ये वाली, इसका मतलब वो इस एंगल को दो इक्वल पार्ट में कट कर रही है। उसी तरीके से एक ही वाली लाइन है जेड ओ जो बाइसेक्ट करती हुई जा रही है, तो इसका मतलब जो भी मेरा एंगल जेड आएगा वो उसको दो इक्वल पार्ट में कट कर रही होगी, ठीक है। तो ये होता है हमारा बाइसेक्टर का मतलब। हमें फाइंड क्या करना है, फाइंड हमको यहाँ दो एंगल करने हैं, एक करना है O Z Y, O Z Y, इसका मतलब ये वाला एंगल, मैं क्वेश्चन मार्क डाल रही हूँ यहाँ पर, ये वाला एंगल शेड कर देती हूँ मैं, आपको अच्छे से पता चल जाएगा कौन सा फाइंड करना है, ठीक है, ये वाला एंगल। और कौन सा फाइंड करना है, Y O Z, Y O Z, ये वाला एंगल।
ये। तो आपको ये दो एंगल फाइंड करने हैं, ठीक है। पहले हम गिवन लिख लें क्या क्या गिवन है। मेरे को सिर्फ दो ही एंगल यहाँ पर गिवन है, तो मैं यहाँ गिवन लिख देती हूँ। गिवन है मेरे पास एंगल एक्स है मेरे पास 62, और क्या गिवन है, एंगल एक्स वाई जेड है मेरे पास 54 डिग्री, ठीक है। फाइंड मुझे क्या करना है वो भी मैं यहाँ लिख देती हूँ। फाइंड मुझे करना है एंगल ओ जेड वाई और एंगल वाई ओ जेड, ये दो एंगल करने हैं। अगर हम अपना गिवन और फाइंड लिख लेते हैं तो हमें बार बार क्वेश्चन को नहीं देखना पड़ता, फिर हम अपने सॉल्यूशन में ही देख के आगे का सॉल्यूशन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं अब हम यहाँ अपना सॉल्यूशन। तो मैं सॉल्यूशन शुरू करती हूँ यहाँ पर। पहले मैं निकालूंगी आपका कौन सा एंगल निकालूंगी मैं यहाँ पर, ये वाला एंगल, जेड एंगल। देखो आपको ये दिख रहा है एक ट्रायंगल है, इन ट्रायंगल एक्स वाई जेड, इसमें आपको एंगल एक्स भी पता है 62 है, एंगल वाई भी पता है। अगर मैं पूरे ट्रायंगल की बात करूँ तो एंगल वाई आपको पता है 54 डिग्री है, तो आप एंगल जेड निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे, जो ट्रायंगल की प्रॉपर्टी होती है एंगल सम प्रॉपर्टी वाला, तो angle X plus angle Y plus angle Z is equals to 180 degree है, ठीक है। रीजन क्या लिखूंगी मैं यहाँ पर, angle sum property of a triangle, sum property of a triangle, ठीक है। रीज़न लिखना बहुत ज़रूरी है, जब भी आप कुछ चीज़ सॉल्व कर रहे हो उसका कोई रीज़न है या कोई प्रॉपर्टी लग रही है तो आप उसको ज़रूर लिखना। एंगल एक्स आपको पता है 62 डिग्री है, एंगल वाई भी आपको पता है 54 डिग्री है, एंगल जेड नहीं पता। मैंने यहाँ से एंगल जेड निकाल लिया। वैसे मुझे क्वेश्चन में एंगल जेड निकालना नहीं है, पर मैं अभी बताऊंगी मैंने एंगल जेड निकाला क्यों है, क्योंकि इसकी हेल्प से हम दो एंगल्स और निकाल सकते हैं। तो जब हमने यहाँ पर एंगल जेड निकाला तो इसको हमारे पास सॉल्व करके यहाँ पर आया, इसको इसमें से माइनस करके 180 को 62 में से, और उसके बाद हमने 52 को 54 को माइनस किया तो हमारा आया 64 डिग्री। तो मेरा एंगल जेड आ गया 64। एंगल जेड मुझे नहीं चाहिए था, मुझको चाहिए O Z Y, O Z Y, सिर्फ ये शेडेड वाला। तो आप देखो पूरा एंगल 64 है, तो फिर मेरा एंगल ओ जेड वाई कितना आएगा, वो 64 का हाफ ही तो होगा। अभी हमने क्या था कि बाइसेक्टर क्या होता है, इसको दो पार्ट्स में बांट के जाएगा एंगल को, तो ये पूरा एंगल 64 है, तो आधा एंगल कितना होगा, इसको इससे डिवाइड कर दो। तो जब आप इसको इससे डिवाइड करोगे तो आपका आंसर कितना आएगा, यहाँ पर आएगा आपका आंसर 32 डिग्री। तो आपका ये वाला एंगल तो निकल गया, ये ओ जेड वाई 32 डिग्री, ठीक है। एक और एंगल आपको निकालना है वाई ओ जेड, ये वाला एंगल। अब इस एंगल को अगर मैं छोटे वाले ट्रायंगल की बात करूँ, यहाँ पर देखो मैं यहाँ लिखती हूँ इन ट्रायंगल, इस वाले ट्रायंगल की बात कर रही हूँ मैं, कौन सा ट्रायंगल है ये, वाई ओ जेड। अगर मेरे को ये तीनों एंग, दो एंगल मिल जाए तो मैं तीसरा एंगल निकाल सकती हूँ। तो एक एंगल तो मुझे मिल गया, कौन सा मिल गया मुझे, ये वाला ओ जेड वाई, अभी हमने निकाला है 32। अगर मुझे ये और मिल जाए जेड वाई ओ।
तो मैं तीसरा ये वाला जो एंगल है मेरा एंगल वाई ओ जेड, ये आसानी से निकाल पाऊंगी। रीज़न मेरा सेम यही वाला लगेगा, एंगल वाला, ठीक है, एंगल सम प्रॉपर्टी लगेगा। तो मैं एंगल सम प्रॉपर्टी यहाँ लिख देती हूँ, बस सेम रीज़न है ये। तो देखो ये तो मुझको पता चल गया है कि मेरा 32 है, लेकिन मुझको ये नहीं पता कौन सा एंगल है ये, जेड वाई ओ, लेकिन मुझे पूरा एंगल वाई पता है। तो अगर मेरे को ये निकालना हो यहाँ पर एंगल जेड वाई ओ, तो मैं कैसे निकालूंगी, वही 54 का हाफ ना, तो 54 को 2 से डिवाइड करूंगी क्योंकि मेरी वाई ओ भी बाइसेक्टर लाइन थी। तो जब मैं इसको इससे डिवाइड करूंगी तो मेरा एंगल आ गया 27। तो इसका मतलब मुझे अब ये वाला एंगल भी पता चल गया 27। इसलिए आपको वो बाइसेक्टर वाली लाइन दे रखी थी ताकि आप बाकी के angles निकाल सको। बस अब आप ये वाला एंगल बहुत आसानी से निकाल सकते हो, वाई ओ जेड। क्या करना है आपको, 180 में से 32 को माइनस करना है और उसके बाद 27 को माइनस करना है। तो आपका आंसर कितना आएगा जब आप इनको माइनस करोगे तो 121 आपका आंसर आएगा। ठीक है, तो यहाँ से हमारा एंगल वाई ओ जेड निकल गया 121। तो हमारे को दो ही एंगल निकालने थे, एक ओ जेड वाई और एक वाई ओ जेड। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड हम समझते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे पास, in figure if A B parallel D E, angle B A C is equals to 35 degree and angle C D E is equals to 53 degree, find angle D C E. देखो इस क्वेश्चन में आपको दो एंगल गिवन है, कौन कौन से, एक angle B A C, B A C ये वाला एंगल 35 डिग्री, दूसरा एंगल आपको यहाँ पर गिवन है C D E, C D E ये वाला एंगल। फाइंड आपको कौन सा एंगल करना है, आपको फाइंड ये वाला एंगल करना है डी सी ई। तो डी सी ई ये वाला एंगल आपको फाइंड करना है। मैं शेड कर रही हूँ इसको जो हमको फाइंड करना है ताकि हमें अलग पता चल जाए हमको ये एंगल फाइंड करना है। ठीक है, तो पहले हम गिवन लिख लें, तो चलो मैं गिवन लिख देती हूँ। गिवन हम अलग पेन से लिखेंगे ताकि हमें पता रहे हमें गिवन क्या है और हमें फाइंड क्या करना है। ये दो चीज़ हमेशा हमें हाईलाइट करके लिखनी चाहिए। तो हमको एक चीज़ तो ये गिवन है कि ए बी जो है वो पैरेलल है डी ई के, ठीक है। एंगल बी ए सी मुझको गिवन है 35 डिग्री और एंगल सी डी ई मुझको गिवन है 53 डिग्री। अब फाइंड मुझको क्या करना है, यहाँ पर फाइंड मुझको करना है एंगल डी सी ई, ये मुझे फाइंड करना है। ठीक है, चलो अब अपना सॉल्यूशन करते हैं हम। क्वेश्चन में आपको एक चीज़ गिवन है यहाँ पर कि दो लाइंस आपकी पैरेलल है। कौन सी दो लाइंस है, वो एक ए बी और एक डी ई। जब ये दोनों पैरेलल लाइन है तो इसका मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये तो मेरे ऑल्टरनेट angles हुए। फिर जब ये दोनों पैरेलल लाइंस हैं तो कौन कौन से angles हुए ये, अगर मैं इनका नाम दूँ तो बी ए सी, तो angle B A C is equals to angle D E C, D E C ये इसके इक्वल होगा। क्यों होगा इक्वल? क्योंकि ये मेरे ऑल्टरनेट एंगल है। जब मेरी दोनों लाइंस पैरेलल हैं तो ये दोनों एंगल मेरे ऑल्टरनेट एंगल हुए, ऑल्टरनेट angles. तो यहाँ से मेरा ये वाला एंगल आ गया डी ई सी, कितना आ गया 35 डिग्री, ठीक है। तो ये एंगल मुझे मिल गया। अब अगर हम इस ट्रायंगल की बात करें, कौन से ट्रायंगल की, इन ट्रायंगल डी सी ई, इस ट्रायंगल की बात करूँ, तीन एंगल है मेरे पास, कौन कौन से हैं, एक एंगल डी है, एक एंगल ई है और एक एंगल सी है। इन तीनों का सम तो 180 डिग्री होगा। रीज़न क्या लगाएंगे, सेम रीज़न है मेरा वही, angle sum property of a triangle, ठीक है ना। एक ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम हमेशा 180 डिग्री होता है। तो एंगल डी मुझको यहाँ पर पता है 53 डिग्री है। एंगल ई मैंने अभी फाइंड किया है यहाँ पर, ये रहा 35 डिग्री, ठीक है। और एंगल सी तो मुझे क्वेश्चन में निकालना ही था, ये तो मैंने पहले ही शेड कर रखा है कि मुझको निकालना है। एंगल सी मेरा ऐसे ही है 180 डिग्री इज इक्वल टू में, यहाँ से मेरा एंगल सी आ गया। 180 डिग्री में से मैंने 53 डिग्री माइनस किया और उसके बाद मैंने 35 डिग्री माइनस किया, ठीक है। तो जब हमने इसको माइनस किया तो हमारा आंसर कितना आएगा, माइनस करके हमारा आंसर आएगा 92 डिग्री, ठीक है ना। तो ये आपका एंगल सी आ गया 92 डिग्री। आपको फाइंड भी यही करना था, एंगल डी सी ई आपको फाइंड करना था 92, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो चलो क्वेश्चन नंबर फोर्थ करते हैं हम। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारे पास, in figure if lines P Q and R S intersect at point T such that angle PRT is equals to 40 degree, angle RPT is equals to 95 degree and angle TSQ is equal to 75 degree. Find angle SQT. देखो क्वेश्चन में आपको क्या कह रहा है, आपके पास दो लाइन है, कौन कौन सी, एक PQ और एक RS। ये रही आपकी PQ और ये रही आपकी RS। आपको दिख रहा है ये दोनों इंटरसेक्टिंग लाइन है और ये कहाँ कट करके जा रही है, इस पॉइंट पे जा रही है, टी पॉइंट पे कट करके, ठीक है। Such, such that angle PRT, तो PRT ये आपको गिवन है 40 डिग्री, ये रहा। एक और एंगल गिवन है RPT 95 डिग्री, ठीक है, इस ट्रायंगल में। और इस वाले ट्रायंगल में आपको गिवन है TSQ, TSQ 75 degree. आपको फाइंड कौन सा एंगल करना है, फाइंड आपको ये वाला एंगल करना है SQT, SQT ये वाला एंगल आपको फाइंड करना है। शेड कर दे जो एंगल हमको फाइंड करना है।
ये हमने शेड कर दिया, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो पहले हम क्या लिखेंगे, अपना गिवन और फाइंड लिख लेते हैं। तो गिवन है हमारे पास यहाँ पर, अगर हम देखें तो गिवन क्या क्या है हमारे पास, एक एंगल हमें पी आर टी गिवन है 40 डिग्री, एक एंगल हमें आर पी टी गिवन है 95 डिग्री और एक एंगल हमको टी एस क्यू गिवन है 75 डिग्री, ठीक है। फाइंड हमको क्या करना है, फाइंड हमको करना है एंगल एस क्यू टी, ये हमें फाइंड करना है। चलो अब स्टार्ट करते हैं हम अपना सॉल्यूशन। क्वेश्चन हमने समझ लिया, फाइंड और गिवन हमने लिख लिया है, अब हम अपना सॉल्यूशन करेंगे। तो अगर मैं इस ट्रायंगल की बात करूँ, सिर्फ इस वाले ट्रायंगल की, कौन से ट्रायंगल की कह रही हूँ मैं आपसे, इन ट्रायंगल पी आर टी। तो इसमें आप देख लो आपके पास तीन एंगल हैं। एक एंगल मैं यहाँ बना देती हूँ, कौन कौन से तीन एंगल है, एक एंगल पी है, एक एंगल आर है और एक एंगल टी है। सिर्फ मैं इसी ट्रायंगल की बात कर रही हूँ अभी, आप इस वाले ट्रायंगल को भूल जाओ। तो कौन कौन से एंगल है, एंगल पी आर टी है एक आपके पास, एक आपके पास है आर पी टी और एक एंगल है आपके पास पी टी आर। ये तीन एंगल है। इन तीनों एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री। रीजन सेम वही है, क्या रीजन है, angle sum property of a triangle, ये आपके पास रीजन है इसका। एक ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री। तो मेरे को P R T, P R T मतलब एंगल आर की बात हो रही है 40 डिग्री है, यहाँ एंगल पी की बात हो रही है मतलब 95 डिग्री है, और यहाँ पर एंगल टी की बात हो रही है, ये तो मुझे पता ही नहीं है, उसको ऐसे ही छोड़ दो। तो मैंने यहाँ से पहले एंगल पी आर टी निकाल दिया, सॉरी पी टी आर निकाल दिया। तो 180 माइनस 40 माइनस 95, जब आपने इनको सॉल्व किया तो आपका आंसर कितना आएगा यहाँ पर सॉल्व करने के बाद, 180 में से 40 गए 140, उसमें से 95 गए तो आपका बचा 45। तो आपका ये वाला एंगल निकल गया 45 डिग्री। मैं एरो बना के यहाँ लिख लूँ 45 डिग्री। अब आप ध्यान से देखो, जो ये वाला एंगल है, ये दोनों एंगल है, ये हमारे वर्टिकली अपोजिट एंगल है। कौन कौन से एंगल है हमारे vertically opposite angle, angle P T R is equals to angle Q T S, 45 degree होगा। क्यों होगा, क्योंकि ये मेरे वर्टिकली अपोजिट एंगल है, वर्टिकली अपोजिट एंगल। रीजन लिखना बहुत ज़रूरी है, बिना रीजन के ये आप नहीं लिख सकते हो, ठीक है। तो मेरा फिर तो ये वाला एंगल भी आ गया 45 डिग्री। अब मुझे तो ये वाला शेडेड वाला फाइंड करना है ना, तो अब मैं इस ट्रायंगल की बात करती हूँ। अब इस ट्रायंगल को भूल जाओ, ऊपर वाले को, ठीक है। तो अब किसकी बात कर रहे हैं हम, इन ट्रायंगल एस क्यू टी। तो इसमें मेरे तीन एंगल हैं, कौन कौन से, एक तो मेरा एंगल है एस क्यू टी है, एक मेरा एंगल है यहाँ पर टी क्यू एस और एक मेरा एंगल है यहाँ पर एस टी क्यू। इन तीनों का सम क्या होगा, 180 डिग्री। रीजन सेम हमारा जो ये वाला रीजन था, ये वाला, यही सेम रीजन मेरा यहाँ पर आएगा। तो मैं यहाँ लिख रही हूँ शॉर्ट में angle sum property of triangle, पर आपको पूरा लिखना है क्वेश्चन में, ठीक है ना, शॉर्ट में कुछ मत लिखना आप, ठीक है। अब चलो लिख दे, क्यू गिवन है, देखो मुझे यहाँ क्यू पता है नहीं, ये तो मुझे फाइंड ही करना है एस क्यू टी, इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। प्लस यहाँ पर है टी क्यू एस, एक सेकेंड, ये शायद मैंने यहाँ गलत लिख दिया है, एस क्यू टी ये वाला एंगल लिखा था, उसके बाद एस टी क्यू भी मैं लिख चुकी हूँ। अच्छा मुझे यहाँ लिखना था टी एस क्यू, तो कोई बात नहीं, मैं इसको इरेज करके यहाँ पर टी एस क्यू लिख देती हूँ, ठीक है। चलो मैं रुको इरेज करती हूँ, इतने मैं इसे इरेज कर रहा हूँ, इतने आप क्या करो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और मेरी वीडियो को लाइक कर लो, ताकि इसके 9th क्लास की आपकी बा, बाकी की जो वीडियोज़ है वो आपको मिलती रहे, ठीक है। तो मैंने यहाँ लिख दिया टी एस क्यू, अब पता चल गया ये मेरा 75 डिग्री है। बीच वाला एंगल देखते हैं बस, ठीक है। अब S T Q, S T Q मतलब टी की बात हो रही है तो 45 डिग्री है, तो भी हमने ऊपर ही निकाला है 45 degree is equal to 180 degree. यहाँ से मेरा, मैं यहाँ लिख रही हूँ, ठीक है, यहाँ से मेरा एंगल एस क्यू टी आ गया 180 माइनस 75 माइनस 45। जब आप इसको माइनस करोगे तो आपका आंसर आएगा 60 डिग्री। और आपको यही तो फाइंड करना था एस क्यू टी, तो देखो आ गया आपका एस क्यू टी कितना आया 60 डिग्री। तो आपने क्या किया, जब भी आपको ये दो ट्रायंगल्स गिवन होते हैं ऐसे और आपको बोला हुआ हो कि ये इंटरसेक्टिंग लाइन है, तो आपने एक ट्रायंगल में दो एंगल है, थर्ड एंगल निकाल लिया, फिर उसमें आपने क्या किया, वर्टिकली अपोजिट वाली प्रॉपर्टी लगाई, उसकी हेल्प से आपने जो आपको एंगल निकालना था क्वेश्चन में, जो ये शेडेड वाला एंगल है वो निकाल लिया, ठीक है। चलिए अब हम अपना इसी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 5 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है मेरे पास यहाँ पर, in figure if P Q perpendicular to P S and P Q parallel to S R, angle S Q R is equals to 28 degree and angle Q R T is equal to 65 degree, then find the value of X and Y. आप देखो क्या क्या यहाँ पर आपको गिवन है। एक तो आपको ये गिवन है कि जो ये पी क्यू है ये परपेंडिकुलर है इस पी एस के, तो ये मतलब 90 डिग्री का एंगल बना रहा है। वैसे भी यहाँ पर ये साइन बना हुआ है तो ये 90 डिग्री का ही होता है, ठीक है। और क्या गिवन है, पी क्यू जो है वो किसके पैरेलल है, एस आर के, ये पैरेलल लाइन्स है दोनों, तो इसका मतलब जो मेरी ये एस क्यू है ये कौन सी लाइन हुई, जब दो पैरेलल लाइंस के बीच में एक लाइन जाती है तो वो कौन सी होती है, इसका मतलब ये मेरी ट्रांसवर्सल लाइन है। मैं यहाँ लिख दूँ इसको, तो ये मेरी क्या है, ट्रांसवर्सल लाइन है, ठीक है। गिवन क्या क्या है आपको यहाँ पर, एस क्यू आर आपको एक तो गिवन है एस क्यू आर, ये 28 डिग्री ये वाला, और क्या गिवन है Q R T, Q R T मतलब ये एक्सटीरियर एंगल जो है, ठीक है। फाइंड क्या करना है आपको, एक तो एक्स और एक वाई, मतलब ये वेरिएबल्स आपको यहाँ फाइंड करने हैं। चलो पहले गिवन लिख लेते हैं और फाइंड लिख लेते हैं ताकि हमारे को आसानी हो जाए क्वेश्चन को करने में, ठीक है ना। तो गिवन हमने यहाँ पर लिखा, पहले गिवन है मुझे एक तो angle S Q R 28 degree, एक और गिवन है angle Q R T 65 degree, ठीक है। फाइंड मुझको क्या करना है, फाइंड मुझे एक तो एंगल एक्स करना है, एक्स करना है और एक एंगल वाई करना है, ये दो एंगल्स मुझको फाइंड करने हैं। सॉल्यूशन स्टार्ट करें हम अपना। चलो सॉल्यूशन देखते हैं अब हम अपना यहाँ पर। तो आप यहाँ पर देखो, जब ये दोनों लाइन पैरेलल लाइंस हैं और ये मेरी ट्रांसवर्सल लाइन है, ठीक है ना, ये अभी हमने इसमें किया था, तो इसका मतलब जो ये वाला एंगल है ये पूरा 65 डिग्री और ये वाला जो एंगल है, पूरे एंगल की बात कर रही हूँ मैं, खाली 28 या एक्स की बात नहीं कर रही, एक्स प्लस 28 की बात कर रही हूँ। तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये तो मेरे ऑल्टरनेट angles हुए, ऑल्टरनेट्स एंगल हुए ना। कौन कौन से एंगल की बात कर रही हूँ मैं, एक तो मैं कह रही हूँ एंगल आपको Q R T, Q R T ये वाला एंगल ये, ठीक है, और दूसरा एंगल मैं आपसे कौन सा कह रही हूँ, आर क्यू पी, ये पूरे एंगल की बात कर रही हूँ मैं, आर क्यू पी, ठीक है। ये मेरे कौन से angles हुए, ऑल्टरनेट एंगल, ऑल्टरनेट angles मैंने यहाँ पर रीजन लिख दिया, ठीक है। तो क्यू आर टी तो मुझको पता है 65 डिग्री है, और लेकिन मेरे पास आर क्यू पी ये मेरे पास क्या है, एक्स और 28 है, मतलब एक्स प्लस 28 है। तो यहाँ से तो मेरी एक्स की वैल्यू डायरेक्ट आ गई, 65 में से मैंने अपना 28 माइनस किया तो मेरी एक्स की वैल्यू यहाँ पर आ गई 37 डिग्री, ठीक है ना। तो एक्स आ गया मेरा 37 डिग्री, मैं यहाँ लिख देती हूँ 37 डिग्री। अब मुझे बस एक वाई फाइंड करना है, तो अगर मैं इन ट्रायंगल पी क्यू एस की बात करूँ, कौन से ट्रायंगल की, सिर्फ ये वाले ट्रायंगल की, तो इसमें तीन एंगल बन रहे हैं मेरे, जिसमें से दो angles मुझे पता है, एक ये पता है मुझे 90 डिग्री, एक ये पता है मुझे 37 डिग्री, तो मेरा एंगल वाई निकल जाएगा। कौन सी प्रॉपर्टी लगानी है, वही angle sum property of triangle. तो चलो लगाते हैं यहाँ पर एंगल, कौन कौन से एंगल है, एक है मेरे पास एस पी क्यू और एक है मेरे पास पी क्यू एस और थर्ड एंगल है मेरे पास पी एस क्यू, ठीक है, is equal to 180 degree. Reason में क्या लिखूं, रीजन ज़रूर लिखना है, angle sum property of a triangle.
ठीक है, तो चलो देखते हैं। P की बात हो रही है, P है मेरा 90 डिग्री, यहाँ पर Q की बात हो रही है, Q पूरा मत ले लेना 65, ठीक है ना, Q सिर्फ आप इस ट्रायंगल की बात कर रहे हो तो X की वैल्यू लेनी है, वो है मेरी 37 डिग्री। S तो मुझे निकालना ही है, एंगल Y है वो, तो Y लिख देती हूँ मैं यहाँ 180 डिग्री। ठीक है, तो मेरा Y कैसे आएगा, 180 में से 90 माइनस करना है, फिर 37 माइनस करना है, तो आपने माइनस किया तो कितना आया आपका 53 डिग्री। तो इसका मतलब आपको यहाँ पर दो वेरिएबल्स निकालने थे, एक x निकालना था जो कि आपका आया 37 डिग्री, एक आपको y निकालना था वो आपका आया 53 डिग्री। ये आपका आंसर, ठीक है ना। तो फिगर देख के लग रहा था कि कैसे निकलेंगी वेरिएबल्स, लेकिन बहुत आसान है, सिर्फ ऑल्टरनेट angles लगे, उसके बाद दूसरी प्रॉपर्टी लगी है ट्रायंगल वाली। ये प्रॉपर्टी तो हमारी ऑलमोस्ट सभी क्वेश्चन में लगी है अभी तक, ठीक है। तो यहाँ बस एक यही नई प्रॉपर्टी लगी है ऑल्टरनेट एंगल वाली, ठीक है। तो चलो आज इस एक्सरसाइज का हम लास्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 6। इसके बाद हमारी एक्सरसाइज 6.3 कंप्लीट हो जाएगी। क्वेश्चन है हमारे पास, पहले हम क्वेश्चन रीड कर लेते हैं। In figure the side Q R of triangle P Q R is produced to a point S. If the bisector of angle PQR and angle PRS meet at a point T, then prove that angle QTR is equals to half angle QPR. देखो आप पहले क्वेश्चन समझते हैं, उसके बाद करेंगे। फिगर आपको ये दे रखी है, कुछ कोई भी एंगल आपको नहीं दे रखा, क्योंकि इसमें आपको कोई एंगल नहीं निकालना, इसमें आपको ये प्रूव करना है। अब ये एक क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज में प्रूव वाला, बाकी सब में तो आपको एंगल ही फाइंड करने थे। तो यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है, आपके पास एक साइड है ये क्यू आर, अगर आपने इसको आगे एक्सटेंड किया तो इसने एक पॉइंट आगे ले लिया एस, ठीक है ना, उससे आपका एक एंगल बन गया है पी आर एस, ये वाला एंगल, पूरा एंगल, ठीक है। मैं ये पेन चेंज कर लेती हूँ क्योंकि सेम इसी पेन से भी यही फिगर बनी है ना, हाईलाइट करके दिखा देती हूँ मैं आपको, रुको, ठीक है। अब कह रहा है if the bisector of angle P Q R, अब मैं किसकी बात कर रही हूँ, इस पी क्यू आर, इस पूरे की, ठीक है। ये बाइसेक्टर है, ये वाली जो लाइन जा रही है, बाइसेक्टर क्या था, इक्वल पार्ट में कट करेगी एंगल को। और देखो आप यहाँ पर छोटा सा यहाँ साइन भी बने हैं, ये ऐसे वाले, ऐसे लगा के फिर ये, इसका मतलब ये होता है कि इक्वल पार्ट्स में कट है, ठीक है। And angle P R S, P R S ये पूरा, ये वाला, ठीक है। मैं अलग से बनाती हूँ ताकि आपको वो जो बाइसेक्टर के साइन है वो दिख जाए। मीट एट पॉइंट टी, दोनों टी पे मिल रही है, तो इसका मतलब ये दोनों लाइन बाइसेक्टर ही तो है, तब जाके ये टी पे मिल रही है। देन प्रूफ, अब आपको प्रूफ करना है, ठीक है। तो अब हम प्रूफ कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस ट्रायंगल की बात करते हैं। अगर मैं इस ट्रायंगल की बात करूं पी क्यू आर की, तो आप देख लो जो मेरा ये वाला एंगल है पी आर एस, ये मेरा एक्सटीरियर एंगल है।
इस ट्रायंगल के बाहर का है। अभी आप इसको भूल जाओ, सिर्फ इस ट्रायंगल को याद रखो। कौन से ट्रायंगल को याद रखो, मैं यहाँ लिख देती हूँ इन ट्रायंगल पी क्यू आर। अभी हम सिर्फ पी क्यू आर की बात कर रहे हैं। तो जो मेरा एंगल पी आर एस है, ये मेरा एक्सटीरियर एंगल है, ट्रायंगल के अंदर नहीं है। ये मैंने सिर्फ इसलिए लिखा है ता-, ताकि आपको पता रहे कि हम कौन से ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये मेरा एक्सटीरियर एंगल है। तो एक प्रॉपर्टी होती है हमारे पास, exterior angle is equals to sum of the interior opposite angle. तो इंटीरियर अपोजिट एंगल कौन कौन से हैं इस एंगल के? एक एंगल ये है और दूसरा एंगल ये, यही तो मेरे इंटीरियर एंगल्स हैं, इस एंगल के इंटीरियर अपोजिट एंगल है। तो ये इसका जो है ये किसके इक्वल होगा, इनके सम के इक्वल होगा। तो लिख लें हम इनको, तो क्या आएगा, एक आएगा आपके पास एंगल पी क्यू आर और प्लस एंगल क्यू पी आर। देखो क्यू और पी, क्यू और पी, ठीक है ना। रीजन, रीजन जरूर लिखना है, बिना रीजन के तो क्वेश्चन ही नहीं होते। तो exterior angle is equals to sum of interior opposite angles, ठीक है ना। मैंने रीजन लिख दिया। चलो ये तो मेरा हो गया, इस ट्रायंगल की बात हुई। अब मैं क्या करती हूँ, इन सब का हाफ कर देती हूँ। जब भी हम खुद से कुछ मैनिपुलेशन करते हैं ना तो दोनों साइड पे करते हैं। तो देखो मैं लेफ्ट हैंड साइड पे भी कर रही हूँ और राइट हैंड साइड पे भी कर रही हूँ। ऐसा नहीं है सिर्फ एक ही साइड पे मैंने हाफ कर दिया, दोनों साइड पे कर रही हूँ। हाफ क्यों किया वो भी अभी बताऊंगी, प्रूफ करने के लिए, क्योंकि प्रूफ में आपको भी हाफ दे रखा है तो मुझे हाफ तो चाहिए गई, तो इसलिए मैंने इनका हाफ करके देखा क्या कुछ सॉल्यूशन निकल पा रहा है इनका हाफ करने से, ठीक है। तो देखो अगर मैं इस पी आर एस का हाफ करूँ तो मेरा कौन सा एंगल आएगा, T R S, T R S यही आएगा, क्योंकि ये बाइसेक्टर था टी आर। अब बाइसेक्टर तो इक्वल पार्ट में कट करता है, तो पी आर एस का हाफ आ गया मेरे पास एंगल टी आर एस। बिल्कुल ध्यान से समझना, बस यहाँ पर बाइसेक्टर वाली मेन चीज़ें हैं, उसके बाद तो ये प्रूफ बहुत आसानी से हो जाएगा, ठीक है। अब पी क्यू आर का हाफ करो, कौन सा है भाई, पी क्यू आर, ये वाला एंगल की बात कर रही हूँ मैं, ये भी बाइसेक्टर है मेरा, क्यू टी मेरी बाइसेक्टर लाइन थी। तो जब मैं इसका हाफ करूंगी तो मेरा क्या आएगा, तो मेरा इसका हाफ आ गया टी क्यू आर, यही तो आएगा टी क्यू आर, ठीक है। अब रह गया मेरा ये क्यू पी आर, कौन सा, क्यू पी आर, ये वाला, ये इसका मैं हाफ नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती मैं इसका, क्योंकि इसकी कोई बाइसेक्टर वाली लाइन नहीं है, इसलिए नहीं कर सकती। तो चलो इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं।
छोड़ दें इसको ऐसे, इसको ऐसे छोड़ने का एक फ़ायदा भी है, अगर आप ध्यान से देखो ना, आपको प्रूफ में ये चाहिए। देखो half Q half angle Q P R, half angle Q P R, इसका मतलब हमारा एक साइड तो आ गया, बस अब मुझे दूसरी साइड चाहिए, है ना। तो अब दूसरी साइड के लिए हम क्या करें, इसको इक्वेशन वन ले लेते हैं। अभी इतनी आसानी से नहीं सॉल्व हुआ है, अब हमारे को दूसरे ट्रायंगल की बात करनी है। तो दूसरे ट्रायंगल की बात कैसे करेंगे, कौन सा ट्रायंगल रह गया जिसकी हमने बात नहीं की, हमारा वो ट्रायंगल रह गया ये वाला टी क्यू आर। तो चलो अब बात करते हैं किसकी, टी क्यू आर की। तो यहाँ पर आएगा हमारा, एक सेकेंड रुको, अभी लिखते हैं हम यहाँ पर। तो यहाँ लिख लूँ मैं इन ट्रायंगल टी क्यू आर। अब अगर मैं इस ट्रायंगल की बात करूँ तो आप ध्यान से देखो इसका एक्सटीरियर एंगल कौन सा है, सिर्फ ये वाला है इसका एक्सटीरियर एंगल। मैं यहाँ पर ये बना रही हूँ, ये यही तो है इसका एक्सटीरियर एंगल। इस ट्रायंगल की बात कर रही हूँ अब मैं, अलग से हाईलाइट कर दूँ दूसरे पेन से ताकि आपको पता चल जाए किसकी बात कर रही हूँ। रुको मैं हाईलाइट कर देती हूँ इसको, ब्लू पेन से डार्क से हाईलाइट कर देती हूँ। ये वाला, ये और ये, इस ट्रायंगल की मैं बात कर रही हूँ। तो इसका एक्सटीरियर एंगल तो फिर यही वाला हुआ, और इंटीरियर एंगल यही प्रॉपर्टी लगा रही हूँ मैं। तो इंटीरियर एंगल कौन कौन से हुए, एक तो ये वाला हुआ और एक ये वाला हुआ, यही दो एंगल हुए ना। तो चलो करते हैं अब हम। फिगर पूरी ख़राब हो गई है बट ये है कि आपको अच्छे से समझ आना चाहिए, ठीक है ना। तो चलो करते हैं, कौन कौन से हुए हमारे angle T R S is equals to angle T Q R. पहले मैं लिख लेती हूँ उसके बाद मैं आपको बताती हूँ क्यू टी आर। देखो T R S, T R S ये वाला एंगल जो अभी मैंने हाईलाइट करके बताया था, T Q R, T Q R ये वाला, ये भी मैंने हाईलाइट कर दिया था, और Q T R, Q T R ये, ठीक है ना। अब इसको दे दो आप नाम सेकंड। आप देख लो दोनों में फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन में टी आर एस ही है आपके लेफ्ट हैंड साइड पे। सॉल्व करें, सॉल्व करते हैं। चलो यहाँ मैंने लिख दिया फ्रॉम वन एंड टू। जब हम सॉल्व करेंगे तो ये तो आपस में कट जाएंगे और ये दोनों इक्वल में आ जाएंगे, तो रख दो इनको equal. Angle T Q R plus half angle Q P R, ये इक्वेशन वन का है। इक्वेशन टू का है हमारा angle T Q R plus angle Q T R, ये टी है, कहीं आप कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। कुछ कट रहा है, ध्यान से देखो, angle T Q R angle T Q R, और दोनों अपोजिट साइड पे है, एक राइट हैंड साइड पे एक लेफ्ट हैंड साइड पे, सेम साइन के साथ, तो ये कट जाएंगे, कट गए ना। क्या बचा आपके पास, आपके पास बचा, यहाँ लिख रही हूँ मैं, angle Q T R is equals to half angle Q P R. अब जरा अपने क्वेश्चन पे जाओ, दोबारा ऊपर आ जाओ।
Q T R, Q T R is equals to angle Q P R, Q P R, है ना, सेम हो गया। इसका मतलब हमारा हैंड्स प्रूव्ड हो गया, ठीक है ना। तो आपने क्या किया, इसमें सिर्फ एक ही प्रॉपर्टी लगाई है एक्सटीरियर एंगल वाली, exterior angle is equals to sum of interior opposite angles, यही वाली प्रॉपर्टी आपने लगाई है ना, यही सेम आपने यहाँ लगाई थी सेकेंड इक्वेशन में। प्रॉपर्टी लिखना मत भूलना, कहीं आप यहाँ लिखना भूल जाओ, मैं बना देती हूँ कि आपको यही सेम प्रॉपर्टी लिखनी है। तो एक ही प्रॉपर्टी से आपका पूरा क्वेश्चन हो गया। फिगर देख के ऐसा लग रहा था कि कोई एंगल नहीं गिवन है तो कैसे प्रूफ करेंगे, पर बहुत आसान था प्रूफ करना, ठीक है ना। तो ये थी आज की क्लास की हमारी exercise 6.3, जिसमें मैंने आपको Question 1 टू 6 सारे क्वेश्चन समझाए हैं। फिर एक बार बो-, बोलती हूँ, अगर आपको कोई भी पर्टिकुलर क्वेश्चन देखना हो तो मैं आपको कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना टाइम स्टैम्प आपको दे रखा है, आप वहाँ से पर्टिकुलर क्वेश्चन भी देख सकते हैं, ठीक है। आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.